मन्थन हब जो आपको हमेशा मन्थन करने में मदद करें अथर्व वेद के इन दोनों जवरदस्त स्लोकों को समझाते हुए हम आज की दिल्चस्प वीडियो प्रस्तूत करने जा रहे हैं रुजन परी रुजन निडन परी मिर्णन म्रोको मनुहा खनो निर्दाह आत्म दुसीश्तन दूसी ही ये काम वा सेक्स रोगी वनाने वाला है बहुत बुरी तरह रोगी करने वाला है, मार देने वाला है, बहुत बुरी तरह मारने वाला है यह टेडी चाल चलता है, मानसिक सक्तियों को बरबाद कर देता है शरीर में से स्वाष्ट बल आरोग्यता आदि को खोद खोद कर बाहर फेक देता है शरीर के सब्धातूं को जला देता है, आत्मा को मलीन कर देता है शरीर को दुसीद करके उसे तेज हीन बना देता है अति स्रिष्टो अपा ब्रिसवोति स्रिष्टा अगनयो दिव्या इदम तमती स्रजामितम माभ्यमनिक्षी अर्थात सरीर में फैल रहा, वीरी रुपी जल को बाहर ले जाने वाले, सरीर से अलग कर देने वाले काम को मैंने दूर हटा दिया है अब मैं इस काम को अपने से हमेशा दूर फेकता हूँ, मैं इस आरोग्यता बल बुध्धि नासक काम का कभी सिकार नहीं होने वाला इस वीडियो में हम आपको बताएंगे त्रिवंध प्राणयाम कैसे करना है त्रिवंध प्राणयाम रोज करने से सेक्शुल स्ट्रेंथ बढ़ जाता है इसी सेक्शुल स्ट्रेंथ को इस्तेमाल करके अगर आप भोगी बनते हैं तो आपको रोगी बनने में कोई नहीं बचा सकता इसी त्रीबंद प्राणयाम से मिले हुए सेक्स्वल स्ट्रेंद को अगर आप सही स्तिमाल करके योग में लगाते हैं तो आप बन जाएंगे सक्तिमान ऐसा सक्तिमान जिसमें सारीरिक, मानसिक और अध्यात्मिक सक्ति का भंडार है त्रीबंद प्राणयाम सुबे खाली पेट करें और उचित आसन बिछा कर बैट करें पहले कमर सिधिक करके सुखासन या पदमासन में बैठें और साथ बार अनलोम बिलोम प्राणयाम अर्थाक नारी सोधन प्राणयाम करें नारी सोधन प्राणयाम के बाद ही त्रीबंद प उडियान बंद और चालंधर बंद शुरुवाती दौर में तीनों बंदों को एक साथ कभी नहीं करें शुरुवात में एक एक बंद करीब 40 दिन तक करें उसके बाद ही शरीर त्रीबंद प्राणयाम करने लाइक बनता है पहले जानते हैं मूल बंद के बारे में जोर से स्व स्वास भरें और रोक कर रखें उसके बाद गुदाद्वार और पेसाब करने की जगे को संकुचित करना है यानि की पीछे की तरफ खीच कर रखना है कोशिस करें एक मिनिट तक स्वास रोक कर इस अवस्ता में रहना है फिर स्वास छोड़कर बाहर कम से कम 20 सेकेंड्स तक रोकना है उसके बाद 20 सेकेंड्स तक बीना रोके स्वास चलने देना है और शांत रहना है फिर से स्वास भरकर रोकते हुए मूल वंद करना है स्वास छोड़कर 20 सेकेंड्स तक बाहर रोकना है और उसके बाद 20 सेकेंड्स तक सांत रहना है इस प्रक्रिया को 10 से 15 बार दोरा सकते हैं मूल बंद से काम वासना पर नियंतरन होता है और सेक्षुल एनरजी उर्द गामी वर ट्रांस्मिट होती है मूल बंद से कुंडलीनी सक्ति का केंद्र मुलाधार चक्र जागरत होता है इस क्रिया को करते वक्त ये भावना होने चाहिए कामुत तीजना का केंद्र मुलाधार से उपर उठकर मेरुदंड होकर उपर रेंग रहा है और सहस्रार चक्र में पहुँच गया है अब जानते हैं उड्डियान बंद के बारे में उड्डियान बंद में नाभी और पेट को संकुचित किया जाता है अर्थात पीछे की तरफ खीच कर पीट के साथ ठटा कर रखना पड़ता है मूल बंद में आपने जो भी कुछ किया वही उड्डियान बंद में भी किया जाता है अंतर बस इतना है पएसाप की जगे को संकुचित किया जाता है जबकि उडियान बंध से आथों को मजबूती मिलती है पेट समंधी विमारी दूर होकर जीवनी सक्ती बढ़ती है और इंसान दिरगायू होता है। उडियान बंद के अभ्यास से कुंडलीनी सक्ती मनिपूर चक्र जागरत होता है। के तरप दबा रहे हैं। जालांदर बंद से अहंकार पर जीत मिलती है। और मानशिक यकागरता बढ़ती है। जालांदर बंद से कुंडलीनी सक्ति का केंद्र विशुधा चक्र जागरत होने में मदद मिलती है। इन तीनों बंदों को अलग-अलग कम से कम 40 दिन तक अभ्य का द्वार पेट और ठोड़ी तीनों को एक साथ लॉक करना है जैसा हमने बताया है एक मिनिट तक का त्रीबंद प्राणयाम किसी चमतकार से कम नहीं है क्योंकि इससे 6 मेहने में ही सुपर हुमन क्वालिटीज आने लगती है स्वास छोड़कर बाहर रोकना है 40 सेकंड्स तक फिर 20 सेकंड्स तक बीना रोके ही सांत रहना है त्रीबंद प्राणयाम दस बार रोज कर सकते हैं आये जानते हैं त्रीबंद प्राणयाम से क्या-क्या चमतकारिक फायदे होते हैं नमबर वन पीनियल ग्लांड जहां से सरोटीन आदी महतपूर्ण हर्मोन सिक्रेट होते हैं उसे प्रभावित करता है त्रीबंद प्राणयाम जिससे तीसरा नेत्र खुलने का रास्ता बन जाता है नमबर टू एंडोक्राइन सिस्टम को ठीक से चलाने में मदद करता है एंडोक्राइन सिस्टम सरीर में बहुत सारे महतपूर्ण हर्मोन को सिक्रेट करता है नमबर थ्री मनुष्य शरीर में लगभग सत्तर अरब सेल सबकोस होते हैं हर सेल को नया जीवन प्रदान करता है त्रीबंद प्राणयाम नमबर फोर उम्र ढलने की प्रक्रिया को रोकता है नमबर फाइव गहरे ध्यान के लिए मन को तैयार करता है नमबर शिक्स जीवन भर आर्योग्य सक्ति देता है नमबर सेवन बुद्धि को स्तीर करके काम वासना और इंद्रियों के उपर जीत प्रदान करता है 8. खोई हुई जीवनी सक्ति और वीरी सक्ति को फिर से प्राव्ट करने में मदद करता है 9. जीवन के संग्राम में हारा हुआ और मरा हुआ व्यक्ति फिर से नई जान और उर्जा को प्राव्ट कर सकता है अगर आपको ऐसी ही वीडियो पसंद है और चाहते हैं कि हम इस तरह की वीडियो लेकर आते रहें तो इस वीडियो को 10,000 लाइक्स देने के लिए अधिक से अधिक शेयर करें अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में धन्यवाद अगर आप मंतन हपस्च डायरेक्टली मांक दसन चाहते हैं उसके लिए फोन काउंसिलिंग लेना चाहते हैं तो नीचे दिये गए फेस्बुक लिंग से आप ओडियो काउंसिलिंग बुक कर सकते हैं